अस्सलाम वालेकुम, खैर मकदम किया जाता है आपका YouTube channel SKN Urdu literature पर। आज की वीडियो में हम देखेंगे CTET 2019 का ही पेपर है और लैंग्वेज वन देखेंगे इसमें और इसके बाद लैंग्वेज टू। अगर आपने वन लिया है तो आप एक के नौ से सवालात हल करें और आपने लैंग्वेज टू उर्दू चूज़ किया है तो आप एक सौ इक्कीस से सवालात हल करें। कोई गलती ना करें, न्यू देने वाले को समझ नहीं आता है कि क्या करना है, तो इसके लिए ये बात बताई जा रही है। और ये वीडियो में हम पंद्रह पैडागॉगी के क्वेश्चंस देखेंगे और इक़्तिबास से और शेरी इक़्तिबास से और नसरी इक़्तिबास से पंद्रह सवालात देखेंगे। इस तरह से ये कुल तीस सवालात पर मुश्तमिल वीडियो वीडियो होगी। इनमें हम आपको पैडागॉगी और इक़्तिबास को किस तरह से हल करना है ये भी साथ साथ सीखेंगे। और ये वीडियो CTET के अलावा आपको हर तरह के TET और टीचर भर्ती एग्ज़ाम्स के लिए हेल्पफुल रहेगी। हम इक़्तिबास की तरफ यहाँ पर हम देखें इस तरह से इस पेपर में इंस्ट्रक्शन भी दिया होता है, लेकिन हम क्या है हमें हैबत होती है पेपर की और जल्दी जल्दी के चक्कर में हम ये सारी चीज़ें नहीं देखते हैं। अगर आपने लैंग्वेज वन उर्दू लिया है तो आपको एक के नौ से सवालात हल करने होते हैं। अगर लैंग्वेज टू उर्दू दिया है लिया है आपने तो एक सौ इक्कीस से करने होते हैं। लेकिन हमें क्या है इससे ज़्यादा वो नहीं होता है तो हम क्या करते हैं शुरू से आखिर तक क्या है एक के नौ एक से शुरू करते हैं और एक सौ पचास पर ही हम रुकते हैं, स्टॉप लेते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। जो जिस तरह से आपने लैंग्वेज चूज़ की है, अगर लैंग्वेज वन उर्दू लिया है तो उर्दू हल करें। अगर लैंग्वेज वन में आपने हिंदी या इंग्लिश लिया है तो हिंदी या इंग्लिश कर कर बाद में क्या है उर्दू हल करें। यहाँ पे देखें इक़्तिबास पढ़ने का तरीक़ा हमने पिछले दो वीडियो में देखा है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सवाल पढ़ेंगे, उसके चार ऑप्शंस पढ़ेंगे और उसके बाद इक़्तिबास पढ़ेंगे। या आपको जैसा मुनासिब लगे वैसा पढ़ सकते हैं, वैसा हल कर सकते हैं। मुझे ज़्यादा बेहतर इस तरह से लगता है, इसलिए मैं ये तरीक़े से आपको बता रही हूँ। देखिए इक्यानवे में है, क़दीम इंसान की ज़िंदगी किन वसाइल के गिर्द घूमती थी।
तो कुदरती वसाइल, पैदावारी वसाइल, मसनूई वसाइल या फिर आमद रफ्त। बाद है सेकंड क्वेश्चन है, क़दीम इंसान जंगलात से क्या क्या हासिल करता है? एक गोंद, लकड़ी और कागज़, लकड़ी, चारा और ग़िज़ा, गल्ला, ईंधन और भूसा। चार में है चारा, रबड़ और कागज़। फिर तिरानवे सवाल में है, कदीम इंसान पानी के ज़ख़ीरों के पास बस्तियाँ क्यों कायम करता था? पीने के पानी की किल्लत ना हो इसलिए, या फिर वो खेती बाड़ी कर सके इसलिए। तीन में है इसको कुदरती पानी हासिल होता रहे इसलिए। चार में है सब्जियों और फलों को बोने के लिए। सवाल नंबर चौरानवे में है, जब पैदावार में इजाफ़ा हुआ तो किसकी मांग बढ़ गई? एक में है ज़्यादा माल की, दो में है ख़ाम माल की, तीन में है सस्ते माल की और चार में है महंगे माल की। इसके बाद है पचानवे सवाल में है, जब कागज़ के कारखाने खुले तो जंगलात की लकड़ी का क्या हुआ? एक में है कागज़ बनाने की नज़र हो गई, दो में है ईंधन जलाने के काम आ गई, तीन में है फर्नीचर बनाने की नज़र हो गई, चार में है किश्तियाँ बनाने के काम आ गई। छियानवे में है बस्तियाँ का वाहिद क्या है? तो बस्तियाँ ये जमा दिया हुआ है, उसका वाहिद होगा बस्ती। इसी तरह यहाँ पे सत्तानवे में है जदीद का मुतज़ाद यानी अपोजिट क्या होगा? तो जदीद क़दीम। इसके बाद है अट्ठानवे सवाल में दुनिया की हर एक चीज़ दूसरी चीज़ को क्या करती हैं? एक है नज़रअंदाज करती हैं, दो है असर अंगेज़ करती हैं, तीन है मुतासिर करती हैं, चार है मालामाल करती हैं। निन्यानवे सवाल में है दुनिया के इस आपसी ताल्लुक़ को समझने और समझाने का नाम है होम साइंस, होम साइंस, माहौलियाती science, social science, political science. तो ये थे हमारे क्या हैं निन्यानवे सवाल। अब देखेंगे हम यहाँ पे पैराग्राफ, पैराग्राफ में क्या क्या है देख लेते हैं और उसके बाद ऑप्शंस भी मिलते हैं क्या देखते हैं। देखें यहाँ पे कलर चेंज कर देंगे। कुदरत ने दुनिया की हर चीज़ को ज़रूरत के एतबार से एक दूसरे से जोड़ दिया है। यहाँ की हर चीज़ दूसरी चीज़ को किसी न किसी तरह क्या है मुतासिर करती है। ये ऑप्शंस में है। इस आपसी ताल्लुक़ को समझने या समझाने का नाम भी क्या है माहौलियाती साइंस। ज़माने क़दीम में इंसान इस ताल्लुक़ से न सिर्फ बख़ूबी वाकिफ़ था बल्कि उसकी ज़िंदगी इन कुदरती वसाइल के गिर्द क्या है घूमती थी।
वो पानी के ज़ख़ीरों के पास बस्तियाँ क़ायम करता था ताकि कुदरती पानी से हासिल होता रहे। जंगलात से वो लकड़ी, चारा और ग़िज़ा क्या है हासिल करता था। ज़मीन के वसी ज़मीन वसी थी और आबादियाँ कम। रफ्ता रफ्ता इंसानी आबादियाँ आबादी बढ़ने लगी तो इनके इनके क्या है वसाइल की मांग भी बढ़ी। सनती इनकलाब ने इनको मशीनों से रोशनास कराया। मशीनों की पैदावार से क्या है ज़बरदस्त इजाफ़ा हुआ और इस इजाफ़े ने ख़ाम माल की मांग को क्या है बढ़ावा दिया। जहाँ कागज़ के कारखाने लगे वो इलाक़े जंगलात से पाक हो गए क्योंकि लकड़ी का लकड़ी कागज़ बनाने की क्या है नज़र हो गई। कदीम इंसान की ज़िंदगी किन वसाइल के गिर्द घूमती थी? देखें कुदरती वसाइल, यहाँ पे होगा आंसर। इसके बाद है कदीम इंसान जंगलात से क्या हासिल करता था? तो वो लकड़ी, चारा और ग़िज़ा, ये आंसर होगा। गल्ले का जिक्र नहीं है पैराग्राफ में, दूसरा रबड़ का जिक्र नहीं है और गोंद का नहीं है। इस तरह से भी आप इसे डिलीट करते हैं, कर सकते हैं और जवाब तक पहुंच सकते हैं। यहाँ पे है क़दीम इंसान पानी के ज़ख़ीरों के पास बस्तियाँ क्यों कायम करता था? तो वो इसको कुदरती पानी हासिल होता था इसलिए। जब पैदावार में इजाफ़ा हुआ तो किसकी मांग बढ़ गई? तो ख़ाम माल की क्या है मांग बढ़ गई। इसके बाद है जब कागज़ के कारखाने खुले तो जंगलात की लकड़ी का क्या हुआ? तो कागज़ बनाने की क्या है ये नज़र हो गई। राइट ऑप्शंस होगा इसका। पैराग्राफ में ईंधन का कोई जिक्र नहीं है, फर्नीचर का भी नहीं है, किश्तियों का भी नहीं है। दुनिया की हर एक चीज़ दूसरी चीज़ को क्या करती है? तो ये मुतासिर करती हैं। इसके बाद है दुनिया के इस आपसी ताल्लुक़ को समझने और समझाने का नाम क्या है? तो ये माहौलियाती साइंस ऑप्शंस होगा इसका दुरुस्त। और सोशल साइंस का जिक्र नहीं है, पॉलिटिकल का भी नहीं है और होम साइंस का भी पैराग्राफ में जिक्र नहीं है। यहाँ पे क्या है शेरी इक़्तिबास दिया हुआ है या शेरी हिस्सा है, इसको पढ़ना है और इसके आंसर करना है। इसी तरह हम क्या है पहले ऑप्शंस और सवालात को पढ़ लेंगे और उसके बाद क्या है शेरी हिस्से को पढ़ेंगे। हर सिमत क्या नज़र आ रहा है? रोशनी, तारीकी, अंधेरा, उजाला। उसके बाद है 101 में है दरिया को जोश आने के साथ साथ कौन गुनगुना रहा है? लहरें, साहिल, दरख्त, नदी।
इसके बाद दिए हुआ है फितरत पर बाहर के साथ किस पर निखार हैं। दुनिया, दो में है बाग, तीन में है खेती, चार में है फूल। इसी तरह नज़र की जमा क्या होगी तो नज़रों होगा। इसके बाद है एक सौ चार में है देते हैं लुत्फ़ क्या क्या ये डैश के नज़ारे। ज़ैल में दिए गए लफ्ज़ों में से क्या है सही लफ्ज़ भरना है। शाम, दो में है सुबह, रात, आसमान। एक सौ पाँच में है पत्ते खुश होकर क्या कर रहे हैं, हंस रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, खिलखिला रहे हैं। अब बढ़ते हैं शेरी हिस्से की तरफ। देखिए शेरी हिस्से में दिया हुआ है ये बंद है यहाँ पे। देखिए शबनम के आईने का अक्स चमन दिखाना, पत्तों का शाद होना और तालियां बजाना। पत्ते क्या है खुशी से क्या है खुश होकर क्या है तालियां बजा रहे हैं। फूलों में दिलकशी है, कांटों में ताजगी, हर दिल में खुशी है, हर सिमत रोशनी। देखिए आंसर मिला। इसके बाद है वादी, पहाड़, सहरा, हर एक जगमगाया, दरिया को जोश आया, साहिल भी क्या है गुनगुनाया। देखें फितरत बाहर पर है, दुनिया निखार पर है, ये भी आंसर होगा हमारा। इसके बाद है यहाँ पे हर शय है खूबसूरत रंगीन, हर नज़र है, सच पूछे तो मंज़र कैसे हैं प्यारे प्यारे, देते हैं लुत्फ़ क्या क्या ये सुबह के नज़ारे। तो सवाल है यहाँ पे, जवाब देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जवाब है हर सिमत क्या नज़र आ रहा है तो रोशनी। दूसरा है दरिया को जोश आने के साथ साथ कौन गुनगुना रहा है तो साहिल होगा। इसके बाद यहाँ पे दया पर दुनिया के साथ फितरत बाहर के साथ किस पर निखार है तो ये दुनिया पर। इसके बाद है यहाँ पे लुत्फ़ देते हैं क्या क्या सुबह के नज़ारे। पत्ते खुश होने पर क्या कर रहे हैं तो तालियां बजा रहे हैं। ये हो गए, ये थे हमारे पंद्रह सवालात के जवाबात। अब हम पेडागॉजी के पंद्रह क्वेश्चंस देखेंगे। काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं और देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को क्या है थोड़ा सा समझ से ही हल करने पर आसानी से हम आंसर की तरफ बढ़ते हैं। ज़रा सा थोड़ा सा गौर व फ़िक्र करने की ज़रूरत है। CTET में क्या है थोड़ा ये चारों के चारों ऑप्शंस आपको बहुत करीब करीब ऐसा लगता है कि ये सही है, लेकिन वो पूछा जाता है सबसे अहम चीज़ क्या है बताना होती है, तो इससे ही ज़रा आप अच्छे से देखें, उसमें सबसे बेस्ट कौन सा है ये देखना होता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है पहले शायरी की तदरीस में सबसे ज़्यादा अहम क्या है, तो शायरी में गज़ल, नज़म आ जाएंगे। इसकी तदरीस में सबसे ज़्यादा क्या अहमियत रखता है? नज़म में मखसूस मानी होते हैं, नज़म में एक से ज़ायद मानी होते हैं, नज़म में समाजी मसाइल नहीं मुनअकिस होते हैं, नज़म में कोई जज्बाती पहलू नहीं मुनअकिस होता है। तो ये इसका राइट आंसर होगा। नज़म में क्या है, एक से ज़ायद मानी होते हैं, ये ज़रूर ये ज़्यादा अहम होता है। 107 में क्या है, रिपोर्ट तैयार तहरीर करने, रिपोर्ट राइटिंग के बारे में पढ़ाते हुए एक उस्ताद तलबा में अखबार में शाये हुए रिपोर्टों के कुछ तराशे तकसीम करता है। वो तलबा से इन रिपोर्टों को पढ़ने और अपने मुशाहिदात लिखने के लिए कहता है। क्लास में तकसीम करदा अखबार के तराशे क्या है बताना है। जो उस्ताद ने तराशे तकसीम किए हैं वो क्या है हमें बताना है। एक में है तद, तदरीस के लिए इमदादी सामान, दो है आमोज़िश के लिए इमदादी सामान, तीन है तदरीसी आमोज़िशी मवाद या तदरीसी तरीक़े और हिकमत अमली। इसका राइट ऑप्शंस होगा यहाँ पे तदरीसी आमोज़िशी मवाद सही ऑप्शंस होगा, दुरुस्त आंसर होगा इसका। 108 में हिंदुस्तान में ज़ुबानों के कितने ख़ानदान हैं? तो चार खान चार ख़ानदान दिया हुआ है इसका आंसर की में ऑप्शंस। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है 109 में ज़ुबान की तदरीस के किस तरीक़े ने ज़ुबान के क्लासरूम में मादरी ज़ुबान के इस्तेमाल को ख़त्म कर दिया है। यानी आपको ये बताना है इस सवाल में कि कौन सी ज़ुबान के तरीक़े ने क्लासरूम में जो बच्चों की मादरी ज़ुबान होती है उसे ख़त्म कर दिया है। तो इसका राइट आंसर होगा रास्त तरीक़े ने मादरी ज़ुबान को क्या है कि इस्तेमाल को ख़त्म कर दिया है। ज़ुबान की तदरीस के दौरान उस्ताद साइंस और समाजी उलूम से मिसालें देता है। इस तरीक़े तरह के तरीक़ेकार को क्या नाम दिया जाता है बताना है। साइंस और ज़ुबान की तदरीस बोलेंगे, दरसियात से परे ज़ुबान बोलेंगे या फिर टी पी आर तरीक़ा बोलेंगे या सी एल टी तरीक़ा। ये दो तरीक़ों की वीडियो इंशाल्लाह फिर किसी और दिन इन दो तरीक़ों को डिस्कस किया जाएगा कंटेंट के थ्रू। यहाँ पे टी आर पी आर क्या है, इसका फुल फॉर्म होता है टोटल टोटल फिजिक फिजिकल रिस्पॉन्स बोलेंगे इसको, रिस्पॉन्स बोलते हैं इसको।
इस इस तरीक़े में क्या होता है, ज़ुबान इनपुट पर, ज़ुबानी इनपुट पर क्या है, रद्द अमल ज़ाहिर कर किया जाता है और जिस्मानी हरकत का इस्तेमाल करते हुए ज़ुबान या अल्फाज के तसव्वुर को सिखाने की क्या है, कोशिश की जाती है। इसके कुछ स्टेप भी हैं जो हम फिर किसी वीडियो में देखेंगे कंटेंट के थ्रू। दूसरा है यहाँ पे एल सी एल टी तरीक़ा क्या होता है। तो देखिए इसका पहला ये तरीक़ा क्या है, पहले तो सी एल टी का फुल फॉर्म देख ले क्या है, कम्युनिकेटिव अप्रोच टीचिंग बोलते हैं इसे दूसरा, और कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग भी बोला जाता है। इसमें क्या है, मौसलात के ज़रिए ज़ुबान सिखाने पर क्या है, तवज्जो मरकूज़ की जाती है और ज़्यादातर ये तरीक़ा अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने वालों के लिए होता है। इसके को भी इससे हम किसी और वीडियो में देखेंगे। बहरहाल यहाँ पे सवाल का जवाब होगा कि अगर हम ज़ुबान की तदरीस के दौरान साइंस और समाजी उलूम से भी मिसालें देकर पढ़ा रहे हैं तो वो क्या है, दरसियात से परे ज़ुबान हो जाएगी। राइट आंसर होगा दो। इसके बाद देखें यहाँ पे ज़ुबान की आमोजिश के वफूकी तनाजुर का ज़ोर होता है। तो क्या ज़ोर होता है, देखें इसका राइट ऑप्शंस यहाँ पे गलतियाँ ज़ुबान की आमोजिश का के अमल का क्या है, हिस्सा होती हैं। गलतियों से ही क्या है, बच्चे सीखते हैं। आदत डालने का अमल ज़ुबान की आमोजिश में मुआविन होता है। क्या है, उस्ताद को चाहिए कि मुकालमे को याद करने और दोहराने की हौसला अफजाई करे, ये तो डिलीट हो जाएगा। और ये जल्द से जल्द क्या है, गलती की इसलाह करना होगी ताकि बच्चों के जहन में गलती महफूज हो ना जाए। तो ये भी क्या है, गलत हो जाएगा, इसका राइट ऑप्शन होगा एक दुरुस्त। इसके बाद दिया हुआ है एक सौ बारह सवाल नंबर में उस्ताद तलबा की ख़राब कारकर्दगी की वजह से जानने के लिए एक जांच करता है, ये जांच क्या कहलाती है। अगर कोई तलबा की कारकर्दगी क्या है, एक्टिविटी ख़राब हो तो उसको जानने के लिए वो बच्चा कौन सी जांच करेगा, ये सवाल है। तो महारत की जांच, तशख़ीसी जांच, हुसूलयाबी की जांच या तकमीली जांच। तो तशख़ीसी जांच करेगा, ये दुरुस्त है।
इसके बाद यहाँ पे है छठी जमात का उस्ताद ज़ुबान का पर्चा जांचने के बाद इस नतीजे पर पहुँचता है कि तलबा की कारकर्दगी अच्छी नहीं है, फिर वो दोबारा सवालनामा तैयार करता है, लेता है। इस तरह की जांच को क्या कहेंगे? तश्कीली जांच, तकमीली, तशख़ीसी या फिर मजमूई। देखिए जब उस्ताद को मालूम होगा कि बच्चे की बच्चे की कारकर्दगी अच्छी नहीं है तो वो तैयार करेगा और दोबारा से टेस्ट लेगा और इस इसकी जांच करेगा कि बच्चे को किस चीज़ में क्या है रुकावट आ रही है सीखने में, तो उसका राइट आंसर होगा तशख़ीसी जांच। के बाद यहाँ पे 114 सवाल में है ज़ुबान का उस्ताद एक जमात का ज़ुबान का उस्ताद एक जमात के तलबा को पढ़ाने के बाद अपनी डायरी में लिखता है, ज़ुबान का खेल तलबा को क्या है दिलचस्प लगा और उन्होंने इसमें पूरी सरगर्मी में क्या है इसे हिस्सा लिया, लेकिन ग्रुप तीन का मत, मतलूबा नताइज के हुसूल में परेशानी हुई। ये यहाँ पे मिसाल दी हुई है, आपको बताना है कि मिसाल का ताल्लुक़ किससे है। तो उस्ताद देख रहा है कि बच्चों ने खेल ज़ुबान का जो खेल खेला गया था तो उसमें तलबा ने दिलचस्पी भी ली और पूरे सरगर्मी में हिस्सा लिया, लेकिन ग्रुप तीन के जो बच्चे थे उन्होंने क्या है उनको मतलूबा नताइज के हुसूल में परेशानी हुई। तो देखिए उस्ताद क्या है सबसे पहले क्या है किसी भी तरह का किसी भी सबक को पढ़ाने के लिए पहले मनसूबा बंदी बनाता है और उसके बाद क्या है उसके मकासिद भी तहरीर करता है और उसी मकसद को फिर बाद में टेस्ट के ज़रिए या फिर किसी एक्टिविटी के ज़रिए वो जांचता है कि गोया इन्होंने क्या है जो जिस मकसद से मैंने पढ़ाया था वो मकसद बच्चों ने क्या है अचीव किया है या नहीं। ये इस तरह से तो ये एक तरह से टीचर्स करता है और उसके बाद वो इस नतीजे पर पहुंच रहा है कि सभी ने इसमें हिस्सा लिया था, लेकिन ग्रुप तीन के मतलूबा नताइज के हुसूल में क्या है उन्हें परेशानी हुई। तो वो क्या करेगा, जांच की, वाक़याती रिकॉर्ड की, मुशाहिदे की या एहतसाबी गौर फ़िक्र, यानी फिर वो ख़ुद से गौर फ़िक्र करेगा। ये राइट आंसर होगा। इसके बाद है यहाँ पे ज़ुबान का मौसूर उस्ताद हैं।
ज़ुबान का मौसूर उस्ताद है, तलबा को निसाबी किताबों में दिए गए तमाम सवालात के जवाब सिखा दे तो वो क्या है, ज़ुबान पर उबूर हासिल कर लेगा क्या? नहीं। इसके बाद है निसाबी किताब के साथ साथ निसाब से बाहर की चीज़ों को भी बताएगा, ये भी क्या है, दुरुस्त होगा। तो सिर्फ निसाबी किताबों पर मबनी सवालनामे तैयार करें, ये क्या दुरुस्त होगा क्या? नहीं। या फिर मौजूदा किताब से बाहर कुछ नहीं करेगा, मतलब बाहर की ज़िंदगी से क्या है जोड़ना है हमें, ये एन सी एफ 2005 भी कहता है। तो इसका राइट ऑप्शंस होगा, इसका जवाब होगा निसाबी किताबों के साथ साथ निसाब से बाहर की चीज़ें भी बताएं। इसके बाद है 116, ज़ुबान की आमोज़िश में सबसे अहम क्या है? निसाबी किताब, माविन दरसी किताब, अदब अतफ़ाल, सरगर्मी शीट। तो सबसे अहम है यहाँ पे अदब अतफ़ाल। इसके बाद यहाँ पे 117 सवाल में है, दर्ज ज़ैल में से कौन तलबा की तख्लीकियत में इजाफ़ा करेगा? इम्तिहान में अच्छे नंबर हासिल करने के लिए तलबा को कोचिंग देना, ये तो गलत है कि तख्लीक करना यानी ख़ुद से वो तख्लीक काम कर रहा है, तख्लीक कर रहा हो जाएगा। देखें ख़ुद से जो तहरीर करेगा उसे अपन तख्लीक बोलेंगे, तख्लीकियत, तो ये नहीं होगा। इसके बाद है दो में है अपने तजुर्बात के मुताबिक आज़ादाना तौर पर लिखने का मौका फ़राहम करना, तो इसे टिक करेंगे हम। यहाँ पे तलबा से क्या है, अखलाकियत पर मबनी कहानियाँ लिखने और पढ़ने के लिए कहने से क्या उनकी तख्लीकियत तख्लीकी सवा महारत में इजाफ़ा होगा? नहीं। और चौथे में है यहाँ पे तलबा से आमोज़िश में दिलचस्पी पैदा करने के लिए कहे, बोल नहीं सकते कि बच्चों आओ तुम आमोज़िश में दिलचस्पी पैदा करो, नहीं। यहाँ पे टी, एक टीचर्स का, एक मुअल्लिम का काम ये होगा कि वो क्या है अपनी टीचिंग को इस तरह से इस तरह से इंटरेक्टिव बनाए कि तलबा ख़ुद ब खुद क्या है उसकी तरफ राग़िब हो और उसमें क्या है दिलचस्पी ले, तभी उनके अंदर क्या है दिलचस्पी पैदा होगी। हम कहने से या मुअल्लिम मुअल्लिम कहने से आमोज़िश में क्या है दिलचस्पी पैदा नहीं होगी, बल्कि मुअल्लिम को नए नए तरीक़ों से बच्चों को सिखाना होगा, तभी वो सीख पाएंगे।
एक सौ अठारह सवाल में है, ज़ुबान में ज़हन की खाका साजी का मतलब है। दिमाग की तस्वीर बनाना, कहानी नज़म में बयान किए गए इलाक़ों मकामात की तस्वीर बनाना या फिर तलबा से किसी मुहिम का मंसूबा बनाकर जमा करने के लिए कहना। ये या फिर चौथा है तलबा को गौर फ़िक्र करने और नए ख़यालात वाज़ेह करने और उनके माबैन माबैन रिश्ता क़ायम करने की इजाज़त देना। जब हम क्या है उन्हें पूरी तरह से गौर फ़िक्र करने के लिए, पूरी तरह से अपने ख़यालात का इज़हार करने की उन्हें आज़ादी देंगे, तभी वो क्या है अच्छे से ख़यालात के दरमियान रिश्ता क़ायम करेगा। सबसे अच्छा ऑप्शंस यहाँ पे डी है, ऑप्शंस डी ही इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद है एक सौ उन्नीस में लिखने की महारत को फ़रोग़ देने के लिए सबसे अहम क्या है? तो देखिए यहाँ पे खुशख़त लिखना, दुरुस्त इमला, मजूज़ा इशारों और हिदायत पर अमल करते हुए लिखना, ये और तहरीर में अपने राय, ख़यालात और तजुर्बे तजुर्बात का बयान करना। तो यहाँ पे सबसे अहम पूछा गया है, ये भी तहरीर में लिखने की महारत के लिए ज़रूरी है, लेकिन यहाँ पे सबसे अहम पूछा गया है तो इसका राइट ऑप्शंस होगा यहाँ पे बच्चों को तहरीर में अपनी राय, ख़यालात और तजुर्बात को बयान करने की क्या है आज़ादी होनी चाहिए। ये ज़्यादा अहम रखता है, अहमियत रखता है ऊपर के तीनों से। अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जिस मुताले में आमूज़गार को मतन पढ़ने से लुत्फ़ अंदोज़ होने और पढ़ने के आम महारत को फ़रोग़ देना शामिल हो तो वो होता है, क्या होता है बताना है आपको। गहरा मुताला, तौसी मुताला या मा क़ब्ल मुताला या मा बाद मुताला। तो इसका राइट आंसर होगा तौसी मुताला। ये थे हमारे तीस क्वेश्चंस। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हो तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें।